दोस्तों सीरियल गुम है किसी के प्यार में तो आप सभी देखी रहे हैं कि जहां सीरियल में हमें अभिनेत्रिया आईश्वा सिंग और आईश्वरिया शर्मा देखने को मिल रही है जो सीरियल में साई जोशी और पाकी का किरदान नभाते हुए नजर आ रही है दोनों ही सीर अगर आप भी जाना चुहाते हैं तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंद तक लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को इन दो बहतरी नदाकाराओं के लिए लाइक करना ना भूले सबसे बहले बात करते हैं अभी नेतरी आईशा सिंग की जो इस सीरियल में साई जोशी का किरदान निभा रही है जहां सीरियल में ये लीड डोल में नजर आ रही है सीरियल की सारी स्टोरी इनी के उपर नरधारत होती हुई नजर आ रही है सीरियल में साई जोशी और वराट बने नील भट की लव कैमिस्ट्री देखने को मिल रही है दोनों ही अपनी लव कैमिस्ट्री में सब का दिल जीत रहे है जहां दोनों के बीच कभी प्यार तो कभी नोग जोग देखने को मिलती है तो वहीं दर्शक भी सीरियल में आईशा सिंग की जोडी नीलभट के साथ काफी ज़यादा पसंद कर रहे है यह सीरियल में जिस तरहों से अपनी अक्टिंग के एक्ष्प्रेशन को एक्स्प्रेस कर रही है वो दर्शकों को खूब पसंद आ रहा है जिसके चलते दर्शक इनके एक्टिंग की तारीफ करते हुए नहीं थकते अब बात करते हैं आभी नेत्रिय एश्वरिय शर्मा की जो इस सीरियल में पाकी का किरदा निभाते हुए नजर आ रही है इनका भी रोल सीरियल में लीड रोल की तौर पर देखने को मिल रहा है जहां सीरियल में ये नेगिटिव करदार के अफ़तार में देखी जा रही है जो हैं अपने negative किरदार को परदे पर उतार रही है वहीं ये भी अपने expression को express करने में पीछे नहीं हटती तभी तो ये अपने हरेक expression को परदे पर काफी अच्छे से पेश कर रही है ये सीरियल में twist और turn लाती रहती है और इसी वज़े से दर्शकों को इनका करदार काफी जादा interesting लगता है जहां दर्शक इनके करदार सही इने भी बेहत बसंद करते है अब बात करते हैं इन दोनों अभी नेत्रियों में से दर्शक किसको सबसे जादा बसंद करते है तो आपको बता दे कि अभी नेत्री आश्वर्या शर्मा से ज़्यादा दर्शक आईशा सिंग को बसंद करते हैं क्योंकि आईश्वर्या शर्मा सीरियल में नेगेटिव किरदार निभाती है जिसके चलते दर्शकों पर इनका प्रभाव थोड़ा कम पढ़ता है वहीं आईशा सिंग सीरियल में पॉजिटिव किरदार में देखी चा रही है तबी दर्शकों को आईशा सिंग के इनोसेंट एक्स्प्रेशन और अदाएगी इसकदर पसंद आ रही है कि दर्शक इन्हें अपना बेशुमार प्यार देते है वेल दोस्तों आप इन दोना अभी नेत्रियों में से किस अभी नेत्री को ज्यादा पसंद करते हैं आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए साथी टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले